केंदर के बीजेपी सरकार ने अपने कोर वोटर को मनाने के लिए लोगसभा चुनाओं से ठीक पहले बड़ा दाउं चला है 2014 में हुए लोगसभा चुनाओं में बीजेपी को 48 फीजदी समण मतदाताओं ने वोट दिया था जो बीजेपी की बड़ी जीद भी बनी लेकिन 2018 आते आते सेस्टी में संचोधन बिल के साथ ही कई मुद्दो को लेकर समण वोटर बीजेपी से दूर होता चला गया जिसका असर पिछले साल हुए पांच राज्यों के चुनाओं पर भी साथ देखने को मिला बड़ी संख्या में समण वोटरों ने चुनाओं में किसी को वोट नहां देकर नोटा का इस्तमाल किया खास बात यह है कि समण वोटर बीजेपी से तो नाराज दिखे लेकिन कॉंगरस को भी वोट नहीं दिया लही वज़ा है कि मद्दप्रदेश में बीजेपी बहुमत से मातर साथ कदम दूर रह गई अगर सवन नोटा नहीं दबाते तो आज मद्रप्रदेश में बीजेपी के सरकार रहती साथी राजस्थान में भी बीजेपी और कॉंग्रेस में वोट का अंतर महज आधा प्रतिशत का रहा खाज बात यह है कि विपक्ष की लामबंदी भी बीजेपी को सोचने पर मजबूर कर चुकी है अब बड़ा सवाल यो ट्राए कि क्या बीजेपी आर्थिक रूप से कमजोर सवन्यों को आरक्षन देकर विपक्ष की लामबंदी को बेशर कर सकती है साथ ही एक बार फिर बीजेपी सवन वोटरों को मनाने में काम्याब हो पाएगी आज इन ही सवालों का प्रशन चवाब धूनने की कोशिश करेंगे लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट देख लेते हैं लोगसभा चुनाओं से पहले पीम मोदी ने आरक्षन का दाओं चलकर विरोध्यों की लामबंदी की हवा निकाल दी केंद्र सरकार ने आर्थिक रूप से पिछल सवर्णों को दस फिजदी आरक्षन देने का मास्टर स्ट्रोक लगाया है लोगसभा चुनाओं से ठीक पहले मोदी दाओं से विपक्षी पाटियां चारो खाने चित होती दिख रही हैं हमसे कोई नाराज नहीं है सबका साथ सबका विकास में गरीब सवर्ण भी आते हैं और गरीब सवर्ण को दस परसेंट का रच्छन देके जो वर्सों से मांग थी यह मांग को पूरा करने का सास शपनिंद के सीने वाले नरिद मोदी ही कर सकते थी और उन्होंने करके दिखाया साफ है कि मामला वोट बैंक का है नहाजा विपक्षी दल ना चाहते हुए भी सरकार का साथ देनी की बात कर रहे देर कर दी महरमा आते आते और यह भी चुनाओ के वक्त में जिसका कोई लोजिस्टिक समझ मां आता नहीं है आप देखो कितना ही सीर्षासन कर लें कितने ही जुम्ले गड़ लें अब मोधी जी को कोई भी आशन जो है पजचुत होने से नहीं बचा सकता है बीएसपी अध्यक्ष मायवती ने सरकार की मन्शा पर सवाल उठाया है हलाकि उन्होंने सवाणों को आरक्षन देने के फैसले का समर्थन भी किया है मायवती ने स्वाण समाज के गरीबों को दस परतिशत आरक्षन दिये जाने के केंद्रिय कैबिनेट के कल के लिए गई फैसले का बीएसपी स्वागत करती है हलाकि बीजेपी द्वारा लोग सबाम चुनाव होने से ठीक पहले लिया गया इनका ये फैसला हमें वास्ता में सही नियत से लिया गया फैसला नहीं लगता है दरसल पिछले साल पाँच राज्यों में हुए विधान सबा चुनाव में S.C.S.T. कानून को लेकर सवर्णों में नाराज की देखी गई राजस्थान और M.P. में हार की बड़ी वज़े भी इसी को माना गया लेकिन अब लोग सबा चुनाव में बीजेपी अपने कोर वोटर को लेकर कोई रिस्क उठाना नहीं चाहती यही वज़े है कि P.M. मोदी के इस फैसले से नाराज सवर्णों को मनाने के दाओं के रूप में देखा जा रहा है Team News State तो किस मनशा से लाया जा रहा है और क्या इसका असर रहेगा सरकार के नंबर्स पर और इसके अलावा दूसरे और तमाम पहलों पर भी हम बात करेंगे हमारे साथ वर्ष पत्रकार नौइडा स्टुडिय मौजूद है N.K. सिंग और साथ ही BJP नेता दिनेश सिंग हमारे साथ मौजूद है और भी हमारे साथ मैमान जुड़ेंगे राजसभा में दिक्कत आ सकती है इसके पास होने में क्योंकि वहाँ पे अभी कल से आज तक कुछ री थिंकिंग चल रही है पॉलिटिकल पार्टी में कि इसको कैसे किया जाए एन चुनाव के बद पे आया है और जो चुनाव में सरकार इस तरह का करती है लाब उसको कुछ हद तक मिलता है कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं लेने देना चाहेगी तो वो अजीब अजीब कलॉस पे इसको रोकना चाहेंगे कलॉस यह हो सकता है कि साब अगर यह दे रहें आप तो 50% की सेलिंग जो थी उसको क्रॉस कर गया लियाजा अब सबको उनके भागिदारी पॉपुलेशन के हिसाब से दीजिए यही कहके उसको रोक देंगे लियाजा अभी राजसवा में इसके रुखने के चांसेज है अनफॉर्चुनेटली चुकि कॉंस्टिूशन एमेंडमेंट है जोइंट सेशन में पास नहीं कराया जा सकता वैसे भी वो प्रक्तिया समिधान समद नहीं है तो लियाजा आपको टू थर्ड से दोनों सद्नों में पास कराना होगा अगर हम मान भी लें कि यह पास हो जाता है तो फिर वो सुप्रिम कोर्ट में जाएगा और सुप्रिम कोर्ट में उस टच स्टोन पे देखा जाएगा कि एक तो आपका इंटेंशन क्या था कोई भी सुप्रिम कोर्ट अपने फैसले में ये नहीं चाहेगा कि सरकार एक चालाकी से तीन महीने पहले चुनाओ के पांच साल तक कुछ नहीं हुआ और आपने उसके लिए जनमत नहीं बनाया आपने कोई रिपोर्ट तयार नहीं की जो सीरियस रिपोर्ट हो आपको एक छोटी से रिपोर्ट है मैंने सुना है कोई रिपोर्ट नहीं तयार की और इतना बड़ा चेंज आप all of a sudden चुनाओ के दोरान ले आते हैं तो कोई इसमें अपने फैसले को मुझे लगता है कि फैसले से इसको रोप देगा दिनेश सिंग जी क्या आप ये जरूरी समझते हैं कि इस प्रशन उठाया जाए कि आखर जब चुनाओं में करीब-करीब 100 दन का वक्त बचा है आम चुनाओं में उससे पहले इसे लाया जा रहा है और इसको लेकर जो सवाल उठाया है आप इसको जायज समझ रहे हैं चली दिनेश निजी से हमारी फिलहाल अभी संपर्क नहीं हो पा रहा है सदफ जाफर जी हमारे साथ हैं कॉंग्रस प्रवक्ता सदफ जी आपका स्वागत है आपकी पार्टी विप जारी करके समर्थन करती है ये दिखाने की पूरी कोशिश की आप उस फ्रैक्शन के साथ हैं उस समुदाए के साथ हैं जिसके प्रयास किया जा रहा है लेकिन इसके टाइमिंग को लेकर कुछ सवाल उठ रहे हैं आप इस पर क्या कहना चाहेंगे बेशक चार साल आठ महीने आपने खतम कर दिये चार साल आठ महीने में आपने सरकार आरक्शन आप देंगे तो कहा देंगे सरकारी रोजगार आपने खतम कर दिये हैं जितने नौरतन थे वो अपने हाल पे उन्होंने जो कर दिया है बेच डाले है जिस तरीके से उसको बुरी तरह से उसको तोड़ा गया है और खतम किया जा रहा है आज हेल के पास अपने इंपलॉईस को देने के लिए तनखाय नहीं आप आरक्षन देने की बात कहा कर रहे है पहली बात तो यह है दूसरी बात यह कि चार साल आठ महीने गुजारने के बाद आज आपकी आँख खुली है आज आपको फिक्र जगी है 2010-11 में जो हम लोगों ने एक कॉंग्रेस पार्टी ने गठन किया था एक आयोग का और उसकी रिपोर्ट में भी यही बात कही गई थी कि 10% आरक्षन होना चाहिए लेकिन ये भी ध्यान में रखा जाना चाहिए कि 1992 में जब यही सवाल नरसिमा राउसाब की सरकार के दौरान उठाता कॉंग्रेस सरकार में तो इंद्रा साहनी वर्सिस औरीसा हाई स्टेट औरीसा में उसको कह दिया गया था कि 50% के उपर जा नहीं सकता है तो वो सारी चीजों को दिमाग में रखा जाना चाहिए बेशक सामाजिक और आर्थिक आधार दिमाग में रखना होगा ये एक बहुत लंबी प्रोसेस है इस पे बहुत जादा बात करने की जरूरत है चर्चा करने की जरूरत है लोगों में जाने की जरूरत है जुमले की तरह नहीं छोड़ा जाना चाहिए कि आज तक हम भी इतजार कर रहे हैं हम भी इतजार कर रहे हैं दूसरी बात कुछ लोगा ये भी तरक है कि चुकि तमिलाडू में ऐसा किया गया है वहाँ नौवी अनुसूची में से डाला गया जुडिशल रिव्यू से इसको दूर रखने के लिए वहाँ पर ऐसा लाग हुआ ऐसा कुछ विकल्प या ऐसी को नहीं कर सकता लियाजा उसको उसने जुडिशल रिव्यू को बेसिक स्ट्रक्चर में भी रखा गया है लियाजा ये कहके आपके नाइंचित हां तमिलाडू में हुआ क्यों वह सौ साल का ही तियास है तमिलाडू में केरला में आज से 1901 में पहली बार महारास्ट के प्रेसिडेंसी फिर बंबे प्रेसिडेंसी ने किया और अंत में 1943 में अंबेदकर को खुश करने के लिए गांधी के खिलाप अंग्रेजों ने ये दिया था ये है उसके किस साथ लेकिन ये बात बिलकुल सही आपका जो सवाल है कि क्या ये 50% का जो लिमिट लगाया था जो पर जब आप 10% एक्स्टा देंगे वो भी चुनाओ के दिन तो कोट के सामने दो चीज़े होंगी क्या ये कलरेबल एक्सरसाइज ये आपने सिर्फ चुनाओ जीतने के लिए किया है ये कोट कभी नहीं चाहेगा आपने फैसले में कि इसको किसी पार्टी को फाइदा हो जी गवर्नेंस का कोई मतलब नहीं है एक्साम पास करना एक अलग चीज है और इमांदार रहे के गवर्नेंस चलाना ये बिलकुल अलग चीज है ये कोट के पास ये सारी चीज़े रहेंगी जब वो इस केस को देखेगा सबसे पहला ये होगा कि सिर्फ चुनाओ के सौ दिन पह जो सम्विधान में जो मौलिक अधिकार है उनका कहीं खनन तो नहीं होता है इसको करने से अजिया बिलकुल साइज से 15, 4, 16, 4 मौलिक अधिकार के sections हैं वो हैं clauses हैं और इसमें अगर ये हो रहा है कि भाई merit को आप कहीं रोक रहे हैं तो ये भी fundamental right to equality जो article 14 में है वो इसमें है लियाजा वो जाहिर है कि देखेंगे कि ऐसा तो नहीं हो रहा कि reservation के नाम पे हम merit को बुरी तरह से crush कर रहे हैं ये court के नजर में भी रहेगा और मेरे ख्याल से जैसे ही वहाँ जाएगा तो ये खारिज हो जाना चाहिए चीक है और हमारे साथ इस वक्त इस debate में शामिर हो रहे हैं पीम तरपाथी जी सम्विधान विशशग्य और साथ ही हमारे साथ भवाद दिलीब सिंग जी भी है राष्टवादी जन लोग पार्टी से उनके पास भीम जाएंगे पीम तरपाथी जी सम्विधान संचोधन के से लिए एक प्रयाज सरकार का किस तरह से आप देख रहे हैं इसको कितना सही है यह समविधानिक रूप से समविधानिक रूप से इसमें बहुत सारी अरचने हैं बहुत सारी समस्याएं हैं और कई सारे प्रश्ण हैं जिनका जवाब सरकार को मीडिया में जनता के सामने और संसद में रखना होगा पहली बात यही है कि जब इंदरसाहनी वाले मामले में 50% की जो सीलिंग थी उसको बाहल रखा गया तो इसमें 10% जादा बढ़ जाने से जो 60% हो जाएगा उसको वो कैसे जस्टिफाई करेंगे दूसरी बात जो OBC वर्ग है वो कहता है कि हमारा कास सेंसर्स जो किया गया था उसके आधार पर हमको जनसंख्या के अनुपात मेरा आरक्षन दिया जाए उसको आप क्या एक्स्प्लेनेशन देंगे जो प्रक्रिया है संसद में इसे पास होना चाहिए फिर देश की आदे से विधान सभाउज ज्वादा इसका अनुसमर्थन होना चाहिए तभी कोई संविधान संशोधन लागू हो सकता है इसके लिए आपके पास पर्याप्त समय नहीं है सरकार के पास जो शीत कालीन सत्र ह ये लगभग समाप्ती पर है इसके बाद बजट सत्र शुरू होगा जो कि बमुश्किल एक अंतरिम बजट सरकार रख पाएगी और उसके बाद लोकसभा के चुनावा जाएंगे तो जो प्रक्रिया है इतनी लंबी और जटिल है कि सम्विदान संशोधन करने के लिए इसमें परियाप्त ना तो समय है ना अउसर है और नहीं सभी राजनितिक दलों के बीच उसमें कोई एकमत सामंजस से है और कोई सामंजस से बना पाना भी संभव दिखता ने पीम तिरपाड़ी जी क्या महिला आरक्षन की कोशिश हुई थी क्या उसी का जैसा मिलता हुआ इसका एक फॉर्मेट हम इसको ऐसे समझें उसे राजसभा में पास करानी की कोशिश हो रही थी कि ताकि उसकी वैलिट्टी बनी रहे रहे तो प्रस्तूत करके पारित कराने की प्रक्रिया शुरू की जाती है लेकिन ये विध्यक सरकार ने लोकसभा में रखने का जो है वंशा रखी है क्योंकि इसमें इनके पास संख्या बल है और अगर यहां से पारित होता है तब ये राजसभा में जाएगा राजसभा में भी जाने के बाद ये समविधान संशोधन पूर्ण नहीं हो जाएगा फिर उसके लिए विधान सभा की सामति की आवश्च्रक्ता होगी और देश में इस समय 29 राज्यों और साथ संग शासित क्षेत्रों में दो में यहने कुल 31 विधान सभा हैं यहने कम से कम 15 से जादा विधान सभा में इसका समर्थन करेगी इसे पास करवा मेरा मानना यह है कि यह जिस प्रकार 2014 कंदर चुनाव लड़ा गया था भाजपा ने उस वक्त यह कहा गया था कि 15 लाख सभी के काउंट में आएंगे 2 करोड नोक्रिया मिलेंगे सभी नोजवानों लेकिन क्या हुआ वो एक जुमला बनके रह गया उन्होंने कहा था कि 50 एम सभाव में नहीं आएंगे पहली बाद आगर आपको सभनों की इतनी ही चिंता थी तो आपने पांस साल आपको होने आ रहे हैं आपको सरकार चलाते वे तो आपने पहले की नहीं सोचा यह सोचा इसलिए गया है कि पिछले तीन राजियों के जो चुनावों के जो फैसले लेकिन यह जिस तरह से एंके सिंग साब ने अभी कहा मैं उनसे बिल्कुल सहमत हूं कि पहली बात तो यह कि लोग सभा में किसी तरीके से क्योंकि पार्टी कोई भी मिरकों नहीं लगता है इसका विरोध करेगी क्योंकि सभी को समवनों की वोट चाहिए लेकिन उसके बाद राजय समा में जाएगा राजय समा में मुझे लगता कि वह पर पास होगा उसके बास सुप्रीम कोल्ट भी बिलकुल यह देखेगा कि यह बिलकुल पार्टी किस परकार यह फैसला अपने लेका आई और इसको पारित करवाने चाहती है कि उसको कहीं अपने नीजि फाएद आधी है दूरी तैयारी भी है ऐसा भी जब कहा जा रहा है जिन लोगों ने अपने सासन में कभी इस तरह का कोई काम नीदक्यत फैसला नहीं ले पाए हैं वो लोग आज सवाल खड़ा करें आज लोग सवा का चुनाव सन निकट है तो मोदी सरकार ऐसे फैसले ले रही है अगर फैसले तीन महीने पहले होते तो आप कहते हैं मधवर्देश, राजस्थान और चुनाव है अगर फैसले छे महीने पहले होते तो आप करनाटक के चुनाव बताते एक सार फैसले होते हैं तो आप बिहार और उत्तरप्रदेश के चुनाओं बनाते हैं यह देश तो चुनाओं का देश है और चुनाओं को देखकर कभी भी मोदी जी या मोदी जी की सरकार कोई फैसले नहीं लेती अगर चुनाओं को देखकर हम फैसले लेते हम GST और नोट ब किया है मोधी सरकार ने जो फैसला किया है मपास और आप देखिए निश्चित पर पर यह आज लोग सभा में भी पास होगा और रोजसभा में भी पास होगा किया जी कीना किया रजसभा मेरे है की योट सब्सक्राइब कोई नहीं रोक सकता है रवी कांत राए किस रूप में ये बिल रखा गया है और कुछ बाते साफ हुई है इस बिल को लेकर जो सरकार लेकर आई है देखें लोकसभा में बिल को इंट्रोड्यूस कर दिया है थावरचंद गहलोत ने दो बज़े का वक्त निर्धारित किया गया है जब दो बज़े लोकसभा में इस बिल पर चर्चा होगी आपको याद होगा कि प्रधान मंतरी ने कहा था कि चार साल तक हम लगातार काम करेगे और पांचमें साल में हम आपको बताएंगे कि राजनीती किस तरीके से की जाती है ये एक ऐसा सियासी दाओ है जिसका कोई विरोध नहीं कर रहा है खुल कर सामने नहीं आ रहा है लोकसभा में जब आज इस बिल पर चर्चा होगी सरकार को पूरी उमीद है कि कॉंग्रिस पाटी सदन में इसका समर्थन करेगी लोकसभा से पास होने के बाद आजी बिल की जो कौपी है वो सरकुलेट की जाने वाली है राजसभा के मेंबर्स को कल इसे राजसभा में रखा जाएगा और इसलिए राजसभा की कारवाई जो है एक दिन के लिए बढ़ाई गई है अगर राज्यसभा में कोई अर्चन आती है ये बिल वहां से पास नहीं हो पाता है दोतियाई बहुमत से तो सरकार के पास ये कहने को होगा कि हम सवर्णों को आर्थिक आधार पर जो पिछड़े हुए हैं उनको 10 फीसदी आरक्षनर देना चाहते हैं लेकिन ये पार्टियां इसका विरोध कर रही है क्योंकि बीजेपी को ये पता है कि तीन राज्यों में जो हार मिली है उसके पीछे कहीं न कहीं सवर्ण की नाराजगी है और अपने वोट बैंक को दुबारा हासिल करने के लिए ये सियासी दाओ चला गया है मोधी कैबिनेट ने जो फैसला लिया है ये कोई एक दिन का फैसला नहीं है जब कैबिनेट की बैठक होई तो कैबिनेट मंत्रियों को इस बात की जानकारी नहीं थी कि आज की कैबिनेट में क्या कुछ फैसला होने जा रहा है यानि तैयारी पहले से थी पूरी तैयारी करक इसके जितने समवैधानों पहलू हैं, कानून के जो जानकार हैं, उनसे जानकारी लेने के बाद सरकार ने ये फैसला लिया और आज दो बजे लोक सभा में इस बिल पर चर्चा होगी और इसके बाद यहां से पास कराने के बाद सरकार इसे राज्जे सभा में भेज़ दे वाली है इस बिल को लेकर भी सामने आएंगे पक्ष और विपक्ष के इस बीच हमारे साथ अब्दुलहफीज गांधी जी मौजूद है, स्पी प्रवक्ता अब्दुलहफीज गांधी जी, आपका स्टैंड इस बिल पर देखे पहले तो मैं इस फैसले का स्वागत करता हूँ, लेकिन साथ-साथ ये भी कहना चाहता हूँ कि भारते जनता पार्टी कभी भी आरक्षनड की पक्षदर नहीं रही है जब 1990 के दशक में मंडल कमिशन की रिकमेंडेशन को लागू किया गया था तो भारते जनता पार्टी ने पुरजोर विरोध किया था और सडकों पर उतर रहे थे और इसी तरह से जो है वो सरकार गिर गई थी तो भारते जनता पार्टी आरक्षनड की पक्षदर कभी नहीं रही है तो सीधा-सीधा ये है कि जो ये आज का फैसला दिखाता है ये कहीना कहीन वोटों की राजनीती से है और ये नीजक रियक्षन है भारते जनता पार्टी का तीन जो हिंदी हर्टलेंड राज भारते जनता पार्टी हारी है उससे उभरने के लिए मैं समस्ता हूँ ये कहीना कहीन फैसला लिया गया है हमारी पार्टी हर तरीके के आरक्षन्ड के पक्षदर है, हम इस फैसले का सौगत करते हैं, लेकिन ये भी कहना चाहते हैं, कि आज केंदर सरकार के पास कास संसस है, कास संसस को पब्लिक किया जाए, पब्लिक डोमेन में लाए जाए, उससे आपको हर वर्ग की आबादी पता लग जाएगी, और अगर आबादी के हिसाब से आरक्षन्ड दिया जाए, तो किसी भी वर्ग में नाराजगी नहीं रहेगी, किसी भी वर्ग में मायूसी नहीं रहेगी, तो हम जन संक्या के हिसाब से आरक्षन्ड के हमेशा से पक्षदर रहें, और हमारी अभी भी मांग ह लेकिन मैं इतना कहना चाहता हूँ कि ये चुनावी फैसला है और चुनावी फैसला इसलिए है कि winter session के खतम होने से दो दिन पहले आप ये फैसल लेते हैं आपको पता है कि कानूनी प्रक्रिया पूरा करने में आपम बहुत पत लगेगा आदे से ज़ादा राज्यों को पास करना है अब आप 29 से 30 साथ है इसको पास करवारी है आप नहीं शायद मुझे सुना नहीं कि हम हर तरीके के आरक्षन के पक्षदर हैं दिनेश जी आपने सुना क्या कहा अबदुल अफीस जी का कहना है कि बीजेपी आरक्षन की विरोधी रही है तो आपकी बार आरक्षन की कोशिश क्यों हो रही है भारती जंता पार्टी हमेशा से हमारा तो नारा है सब का साथ और सब का विकास ये तो कभी धर्म के नाम पर कभी जाद के नाम पर कभी मजाब के नाम पर कभी पंध के नाम पर ये लोग राजनीत करते रहे हैं आज भारती जंता पार्टी की सरकार चाहे केद में हो चाहे उत्प देज लो किसी को किसी लोजना का नाम लेता है और अंध में आकट नहीं बैटे हैं तो आप दो मिनिट का धैज रखिए तो आप दो मिनिट का धैज रखिए का दीजिए कि मुहन भागवा जी ने जितना राम का नाम लेते माला आपने के ऐसे खीड़े से लोग सवाल मूठी है जवाब देने के मैं बैटा हूं ना आपको तकलीब क्यों हो रही है जवाब परदान मंत्री से नहीं दिया जा रहा है जड़ार गया करते हैं कि जवाब सुनने के यह लगता है कि यह जवर्णों को आप दो पर आगे राटसमा में कैसे जाएगा और कैसे पास होगा यह सब क्या हो रहा है और पुरे दिन आएंगे लेकिन बार्टी पार्टियों के लिए पुरे दिन आएगे होता है जब भी आप अरक्षण रहते हैं कहीं इस तरह का कोई कानून है क्या कि संसद में अंतिम दिन आप बिल नहीं ला सकते हैं कोई चर्चा नहीं कर सकते हैं अगरा क्या आपको मैंने पहले का छे महिने आता तो आप कहते हैं तरे सब्सक्राइब और बर फैसले लेख रहें हमारा सिर्फ कहना यह है आपकी प्रचार की सरकार है एक नया जुम्ला छोड़ा है आप सिर्फ प्रचार के ये सरकार ने 4 साल 8 महीने काटे हैं और ये वही कर रहे हैं आज आपके पास आएंगे मैं आपके आडियो का भी गम कर रहा हूं किया आपको याद होगा कि मंडल कमिशन आया तमाम सवर नाराज हो गए और बैक्वर्ट का बड़ा सिक्षन पचास परसेंट जो भारत के समाज का होता है वो उसके पक्षपे था लेकिन वीपी सिंग अपने चुनाओं हार गई वीपी सिंग के पार्टी चुनाओं पूरी त आपके साथ था ही इसलिए आपको बहुत परिशान होने की ज़रूरत पही थी यह जरूर है कि आपने अच्छा प्रोग्रिसीव कदम इसमें कोई दोराय नहीं है लेकिन बैतर होता कि आप दो साल पहले उठाते तो आपका इंटेंशन मेलाफाइड ना लगता इस समय चुन गवर्मेंट का क्या है चुनाओ जीतना चुनाओ के पहले लाई है यह एक पक्ष है यह बिल अपने आप में प्रोग्रेसिव है रिच पूर डिवाइड भारत की जो एकोनमी पिछले 25-30 साल से रही है उसमें लगातार गरीब अमीर की खाई बरती जा रही गरीब गरीब हो और यह होना चाहिए था जो कोर्ट भी मानेगा किसी स्टेज पे कि नहीं उसको संविधान का जो फ्रेमवर्क है उसके चस्में से थोड़ा निकल के देखना पड़ेगा कि समाज में इकोनमीक इस्थिटी डिस्पैरिटी उस काल में क्या रही है और यह सुप्रेम कोर्ट के ने भी देखा आपको याद हो का कि ब्राउन बर्सेज बोर्ड अफ एजुकेशन में जब यह फैसला आया जो रिवालिश्टरी था आज सुप्रेम कोर्ट को भी देखना होगा कि रिवालिश्टरी बिल है लेकिन जब इंटेंशन पर बात जाएगी तो कोई सुप्रेम कोर अब जब देखेगा या अभी पॉलिटिकल पार्टी कोई नहीं कहा है कि बिल गलत है जनमत लिया जाता है और उसमें आप जानते हैं कि इसको बिल प्रोग्रेसिव बिल है सब लोग सपोर्ट करते हैं लेकिन आपके इंटेंशन मेलाफाइड हैं यह इस बात से लगता है कि सौ दिन पहले आप यह बिल ला रहे हैं वरना यह बिल प्रोग्रेसिव है इसमें बिल अच्छा है लेकिन इसकी नियत साफ नहीं है पार्टी की बीजेपी की नियत साफ नहीं है हमारा मानने यह है कि आप पचास परसंट आरक्षन होना चाहिए लेकिन सिर्फ उनके लिए और आर्धिक रूप से कमजोर होँ चाहे किसी समीदाये के यह जाति इसको कि धर्म यह को हो यह नहीं की आप जातियों के अधार पर आरक्षन देंगी और नहीं कि आृटिक रूप से जो कमजोर है उनको अरक्षन मिले रहां और यहीं होना चाहिए लेकिन आज जो जिस तर सालों से जिस प्रकार इस देश को तोड़ा है उससे जादा अब मोदी जी ने मोदी जी के उमीद थी कि लोग की यह कुछ आरक्षण को खतम करेंगे लेकिन उन्हों तो कहा कि आरक्षण खतम नहीं होगा बेसक मेरी गर्दन आप मेरे को जान से मारते लेकिन आरक्षण खतम नहीं होगा इस तरह के ब्यान दिये रही बात आज से कुछ दिन पहले ही दो-चेर दिन पहले परदानमंत्री जिन कहा कि सवर्णों की मलब उच जाती वालों की यह पार्टी नहीं है आज आप दो दिन बात जो है सवर्णों के लिए आप आरकशन लागे देते हैं तो आपकी कही न जीए पर सवाल उठता है आपकी नियत साब नहीं है यह सिर्ब और सिर्फ बेंक की राजनिति के लिए ही आपने यह सब किया अज़र्वाइस आपको कोई जूरत नहीं थी अगर लेकिन पिछले तीन राज्यों को चुनाओं के नतीज आए उसके बाद आपको पता चला कि सवन इस हिंदुस्तान के अंदर अपनी ताकत रखते हैं और सवन ही नहीं अलफ संखक भाईयों को भी जो जिस प्रकार अभी आपको उता दूं कि अलफ संखकों को भी आरक्सन नही दिनेश हमारस्थ पीम तरपाथी जी भी हैं पीम तरपाथी जी अभी साफ होगा कि ये बिल किस रूप मेंलाया गया है लेकिन जश तरह की बाते इस बिल को लेकर सुन्ने में आ रही हैं उसमें कहा जा रहा है कि आर्थिक आधार पर यह Yeager होगा दस फीस दिस अमंढ़नों या इसमें बहुत प्रकार की ऐसी तक्नीकी अर्चने रहेंगी, जो कि इसके रूप या इसके पूरे प्रयास को ही पिपल करेंगी. पिल का जो ड्राफ्ट है, वो कौन सा संसत में किस तरीके से पेश किया जा रहा है, उसके प्रावधान क्या क्या रखे गए हैं, जब इस पर चर्चा होगी, जब हम लोग इसको देखेंगे, पढ़ेंगे, तो बेहतर तरीके से बता पाएंगे, क्योंकि पब्लिक डोमेन में अभी तक इस विधयक का प्रारूप क्या है, उसमें प्रावधान क्या क्या रखे गए हैं, इस पर कोई भी बातचीत या विमर्ष नहीं हुआ है, और ना इस तरीके से सरकार की ओर से सारवजनिक किया गया है, तो जब ये लोगसभा में प्रस्तुत होगा, उसके बाद आरे राजनितिक दल वोट बैंक की ही तो पॉलिटिक्स करते रहें, और राजनितिक दल अगर राजनिति नहीं करेंगे तो क्या करेंगे, इन्होंने भी अपना मौका देख करके एक राजनितिक चाल चल दिया है, जिसके पक्ष और विपक्ष में, आज हम लोग यहां पर चर्चा और विमर्ष कर रहे हैं, लेकिन ये बात सच है कि ये विधयक पास हो पाए, नहों पाए, जब भी हो पाएगा, इस कोशिश ने एक संसद में उस प्रक्रिया को तो आगे बढ़ाई दिया है, और देश में उस राश्ट्रिय जन्मत को विमर्ष के लिए, आपसी ब पारित होगा, और न्याय पालिका को भी नए नजरिये से, नए तरीके से, नए सामाजिक आर्थिक परिद्रिश्यों को ध्यान में रख करके, अपने निरणे में इस बात को ध्यान रखना होगा, कि समवैधानिक संशोधन, समय, समाज, संस्कृति के अनुसार होते रहते है और समवैधान के अनुसार ही देश का शासन प्रशासन और नयाय ववस्ता भी चलती है उतना नहीं तकलीफ देती है जितना की सोशल डिफ्रेंसेज जो होते हैं, सोशल डिस्पैरिटी जो होती है और एजुकेशनल तो जो उनके सामने ये बात है आपके 70 साल करीब 75 साल पुरानी जबकि सम्मिधान निर्मान शुरू हुआ और उस समय उन लोगों परसेप्शन क्या था उसमें शुरू किया था आज 70 साल बात, जब ये माना जा रहा है कि आज 75 परसेंट लिट्रेसी रेट हो गया है, करला में ये 97 परसेंट है तो ये माना जा रहा है कि सैक्शनिक वाला तो लगभग बराबर हो गया है, एकोनोमिक डिस्पैरिटी बढ़ी है तो मेरे कहल से प्रोग्रेसीब बिल है, समाच के सोचना पढ़ेगा इसे हम आज के तारीक में कह सकते हैं, हमारे साथ दिनेश तिंग जी भी है दिनेश तिंग जी, आप कुछ कहना चाहेंगे इस पर फिर उसके बार चर्चा में समय कम है मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि देखिए इस देश में कौन किस रंग का चस्मा पहनेगा और उसको दुनिया किस रंग की दिखेगी, ये किसी को रोका नहीं जा सकता है अगर आपने लाल रंग का चस्मा लगा लिया है, तो आपको दुनिया लाल दिखेगी आपने नीले रंग का चस्मा लगाया तो आपको दुनिया नीली लगेगी इस फैसला जो बिल आज आया है हमारी सरकार ने दिल और दिमाग दोनों को पूरी तरह से इसमें प्रियोग किया है इसलिए किसी को किसी संसे की जरूरत नहीं है जो इस देश में फैसले इसलिए लेते थे कि वोट के नाफेव मुशांग के लेकिन जो पांच राजो के रिजल्ट और इस बार नोटा का जो इस्तमाल किया लोगों ने क्या उसने कहीं सोचने पर मजबूर किया बीजेपी को बिलकुल नहीं वहीं तो मैं कह रहा हूं कि अगर दो साल पहले लाते तो आप कहते बिहार के चुनाओं को देखके लाए तीन महीने पहले लाते तो कहते तीन राज्यों को देखके लाए उसके पहले लाते तो आप कहते उत्तबर देश के चुनाओं को देखके अरे कर रहा हूं तो आप धारा 370 पर राम मंदिर पर विदेख लेका आजएए न आप अगर इतनी चिंता है तो आप देख लेका है आप आप संसद में कहिए कि हम लोग समर्थन देने वाले कहिए ना इतिक साहस है तो एक कांग्रेस के लिदेश नहीं लाएंगे लिदेश नहीं आप देखे लिदेश नहीं पताएंगे आप राम मंदिर पर रहें जी बताएंगे आपका आखरी कॉमेंट उसके बाद समय कम है चर्चा को हम समापत करेंगे देखे ये मुद्ध जो है ये बिलकुल डाइवर्ट हो रहा है ये मुद्ध बिलकुल डाइवर्ट हो रहा है मैं इसको वापस लेकर आना चाहती हूँ 10% सवर्ण आरक्शन पे जिसका कांग्रेस पार्टी हमेशा से समर्थन करती रही है 1992 से हम समर्थन करते आएंग उससे स्यूसाइट कर रहा है कॉंग्रेस सरकारे ना आए तो रिड माफी तक के लिए आप उसका विरोध कर रहे हैं ऐसे सिचुएशन में आप क्या रिलाइंस में या अड़ानी जी की कम्पनियों में आरक्षर देंगे कि रोज़ार पैदा करने के बारे में भी कुछ सोच रहे हैं सब्सक्राइट कर रहे हैं अब इसके साथ हैं आप इसका समर्थन करते हैं लेकिन आप इसको मानते हैं अब गांदी जी आप मानते हैं कि चुनाओ ये चुनाओ को देखते लाया गया बिल है जी गांदी जी पार्टी को उसकी चिंता नहीं है हम ये मानते हैं कि आरक्षन होना चाहिए सबर्णों के गरीबों को लेकिन ये जो कदम उठाया गया है मानने मोदी जी द्वारा वो सिर्फ चुनाओं को देखते हो बेशक चीक है तो आरक्षन भले ही हो लेकिन जॉब क्रिएशन भी जिम को